तो गाइस आज हम indian bike driving 3D के सिटी से जाने वाले हैं GTA 5 की सिटी में michael और franklin से मिलने के लिए। और भाई वहां पे जाने के बाद ऐसा क्या हुआ कि indian bike driving 3D के पुलिस वाले michael को इस तरह से मारने लगे। आ जाओ देखते हैं, let's go. All right guys, तो आज मेरे पास GTA 5 के franklin का कॉल आया था। उसने हमें बहुत ही अर्जेंटली पता नहीं क्यों बुलाया है। तो चलो यहाँ से चलते हैं सीधा GTA 5 में, अपने डिफेंडर को लेते हैं। यहाँ से चलते हैं एयरपोर्ट पे, वहाँ से हम अपनी प्राइवेट प्लेन को लेकर के जाएंगे GTA 5 city के अंदर। वैसे भी काफ़ी टाइम पहले हम michael और franklin से मिले थे, तो इसी बहाने हम उनसे भी मिल लेंगे। सो let's go, चलते हैं सीधा GTA 5 सिटी के अंदर। एक सेकेंड गाइस, इतने सारे पुलिस वाले और इतनी सारी सिक्योरिटी किसे लेकर के जा रही है भाई? यहाँ पर आगे एक पुलिस की कार है, बीच में एक कार है और उसके बाद यहाँ पर एक बुलेट प्रूफ कार है भाई, और उसके पीछे भी एक कार है। गाइस ये लोग जा कहाँ रहे हैं भाई, मुझे तो समझ नहीं आ रहा भाई। वेट, किसे लेकर के जा रहे हैं ये लोग इतना हाई सिक्योरिटी के साथ? एनीवेज गाइस, मैं कहाँ टाइम पास कर रहा हूँ भाई, मुझे franklin ने बुलाया है तो चलते हैं सीधा franklin के पास। होगा सिटी का कोई माफिया या फिर कोई तो होगा भाई जिसे इतना प्रोटेक्ट करके लेकर के जा रहे हैं। फिलहाल तो अपनी डिफेंडर को यहीं पे खड़ी कर देते हैं एंड आ जाओ गाइस, चलते हैं अपनी प्राइवेट प्लेन को लेकर के सीधा GTA 5 के सिटी में। भाई इसका डोर मैं खुला छोड़ दिया था, वो तो अच्छा हुआ कोई ले करके नहीं गया भाई। तो गाइस अभी अभी franklin का दोबारा से कॉल आया था, वो कह रहा कि यार ट्रैवर के एयरपोर्ट पे वो हमारा वेट कर रहा है। भाई इससे पहले तो वो ऐसा कभी नहीं किया और वो मुझे इतना अर्जेंटली क्यों बुला रहा है यार, वो तो वहाँ पे जाने के बाद ही पता चलेगा। तो चलो यहाँ से हम सीधा चलते हैं ट्रैवर की एयरपोर्ट पे। Let's go guys, हम आ चुके हैं GTA 5 की सिटी में। ये रहा ट्रैवर का एयरपोर्ट। तो चलो देखते हैं कि michael और franklin कहाँ पर है भाई, वो लोग हमारा कहाँ वेट कर रहे हैं। ओके, तो ये रही franklin की कार, ये अपनी डिफेंडर लेकर के आया है और इसके साथ में एक और कोई बंदा है। एक सेकेंड, मैं सबसे पहले अपनी प्लेन को यहाँ पे खड़ी कर देता हूँ एंड आज गाइस देखते हैं कि भाई आखिर बात क्या है, ये लोग हमारा वेट यहाँ पर क्यों कर रहे हैं और इन्होंने हमें अर्जेंट क्यों बुलाया है। यहाँ पर गाइस दो ही लोग हैं यार, ट्रैवर और franklin, लेकिन michael हमें नहीं दिखाई दे रहा है। तो आज वो बात करते हैं सबसे पहले franklin से, देखते हैं कि आखिर प्रॉब्लम क्या है। तो गाइस हमने franklin से बात कर लिया है और भाई यहाँ पर तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई यार, michael को किसी ने किडनैप कर लिया है। इसके लिए franklin ने हमें अर्जेंट कॉल करके बुलाया है और हमारे साथ ट्रैवर भी है। तो चलो अभी हम जा रहे हैं एक ऐसे बंदे के पास जो यही सब काम करता है और उससे कुछ दिन पहले michael से फाइट भी हुई थी बहुत ही तगड़ा। franklin और ट्रैवर को शक हो रहा है कि उसी बंदे ने michael को किडनैप करवाया है। तो चलो अभी हम जा रहे हैं उस बंदे के पास, देखते हैं कि क्या सच में उसी बंदे ने michael को किडनैप किया है या फिर करवाया है। वो तो वहां पे जाने के बाद ही पता चलेगा। हम तीनों एकदम गन वगैरह ले करके रेडी हैं उस बंदे से फाइट करने के लिए। अगर वो सही से बता देता है michael का पता तब तो हम उसे छोड़ देंगे, वरना हम उसे जान से मार देंगे। सो let's go guys, हम आ चुके हैं उसके फैक्ट्री के पास। ये रहा उसका फैक्ट्री। सामने से तो कुछ ऐसा दिख रहा है लेकिन इसके बैक साइड गाइस वो इलीगली काम करता है। तो चलो चलते हैं सीधे इसके बैक साइड और यहाँ पर उसका एक बंदा होगा I think. ये देखो यहाँ पर एक बंदा बैठा हुआ है, ये उसको इन्फॉर्म कर दिया होगा गाइस, मुझे ऐसा लग रहा है कि इसने उसे इन्फॉर्म कर दिया है। और ये देखो भाई यहाँ पे पहुँचते ही भाई इन लोगों ने हमारे ऊपर फायर करना स्टार्ट कर दिया है। इसकी भैंस की तो इधर रुक, इधर आ, एक गन से मारेगा, इधर आ इसको सब मैं तो हाथ से ऐसे मार दूंगा यार इसको। अभी देखना इसका गन ले लेते हैं सबसे पहले तो, एंड आ जाओ गाइस अब हम करते हैं इन लोगों से फाइट। मेरे पास शॉर्ट गन है भाई, बहुत सारे गन है यार अपने पास, एक साथ मैंने इन दोनों को मार दिया। यहाँ पर एक मेन बंदा है, ये देखो ये मेन बंदा है गाइस, इसे हम नहीं मारेंगे, इसी से हम पूछने वाले हैं michael का पता, ठीक है। तो चलो यहाँ पर ए, एक सेकेंड गाइस, यहाँ पर ये दोबारा से उठ गया भाई। ये ट्रैवर और franklin बहुत ही तगड़ा फाइट कर रहे हैं। Let's go guys, ये और इसने तो अपने आप सरेंडर कर दिया भाई, ठीक है। तो हम इससे पूछते हैं यार michael का पता। हाँ भाई बता michael को किसने किडनैप करा है, अगर बता देता है तो हम तुझे छोड़ देंगे।
michael? michael से तो काफ़ी टाइम हो गया मिले हुए। जब से हमारी फाइट हुई तब से मैंने उसे देखा नहीं, कहाँ है वो।
अच्छा ऐसी बात है, तो फिर ये ले। तो चलो गाइस यहाँ पर जितने भी बंदे थे हमने उन सबको मार दिया भाई, कितने सारे बंदे थे यार। मुझे लगता है सच में इनको michael के बारे में पता नहीं थी, लेकिन कोई बात नहीं गाइस, इन लोगों ने michael के साथ फाइट किया था तो इतना सजा देना तो बनता है। सो let's go guys, एक बंदे से तो हम लोगों ने मिल लिया, अभी हम जा रहे हैं एक और बंदे से मिलने जो michael का बहुत ही क्लोज फ्रेंड है। franklin कह रहा है उस पर ज़्यादा शक तो नहीं कर सकते, लेकिन वो बहुत ज़्यादा अमीर है तो हो सकता है थोड़े बहुत पैसे के लिए उसने michael को किडनैप कर लिया हो। Let's go guys, हम आ चुके हैं michael के दोस्त के घर पे। आज वो देखते हैं कि यहाँ पर क्या चल रहा है। तो अपनी डिफेंडर को ले करके आ जाते हैं, थोड़ा सा और अंदर चलते हैं, ठीक है। यहीं पे अपनी डिफेंडर को खड़ी कर देते हैं। और गाइस ये तो सच में भाई बहुत ज़्यादा अमीर लग रहा है। गन को अंदर रख लेते हैं, ठीक है। पहले हम कोई भी फाइट नहीं चाहते हैं, हम इससे प्यार से पूछेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक बंदा खड़ा है, शायद ये कुछ गार्ड वगैरह है, तो बात करते हैं गाइस इससे, ठीक है। तो गाइस हमने इस बंदे से michael के बारे में पूछा, लेकिन ये देखो भाई ये गाली वगैरह देने लगा भाई। रुको अभी गन निकालते हैं, उसके बाद इसको समझ में आएगा। यहाँ से हम पिस्टल ले लेते हैं, ठीक है, ज़्यादा बड़ी गन नहीं निकालते। ओ इसके पास भी पिस्टल था भाई और हमारे ऊपर ये अटैक करने की कोशिश करा, बट हमारे साथ ट्रैवर और franklin है, इन लोगों ने भाई सेकंड में इसे मार दिया। और इसके बंदे भाई चारों तरफ से आ गए। ये देखो यहाँ भी इसके बंदे भाई मैंने इसे मार दिया, लेकिन यहाँ पर michael का दोस्त नहीं दिख रहा है। तो चलते हैं इसके बैक साइड, और ये देखो गाइस ये रहा michael का दोस्त, लेकिन इसने अपने आप को सरेंडर कर दिया। और इसका गार्ड देखो भाई गन लेके भाई हमारे पे एम कर रहा है। रुको जरा इससे हम बात करते हैं भाई, मार देगा इसको? नहीं यार मुझे नहीं लग रहा है कि इसने अपने आप को सरेंडर कर दिया है। तो गाइस ये बंदा कह रहा है कि इसे michael के बारे में कुछ भी पता नहीं है, अगर इसकी हेल्प चाहिए तो ये हेल्प कर सकता है। मुझे भी ऐसा लग रहा है गाइस कि इसको सच में उसके बारे में पता नहीं है।
franklin क्या कह रहा है? तो गाइस franklin कह रहा है कि इसे सच में उसके बारे में पता नहीं है। अभी के लिए फ़िलहाल इसका हेलीकॉप्टर हम लेकर के चलते हैं, जब इसकी हेल्प की जरूरत पड़ेगी तो हम इसे बता देंगे। तो let's go, देखते हैं इसका हेलीकॉप्टर कहाँ पर है भाई। ओ ओके, तो ये रहा भाई इसका हेलीकॉप्टर। भाई बहुत ही प्यारा लग रहा है यार, इतनी बड़ी हेलीकॉप्टर। Let's go, इस वाले हेलीकॉप्टर को लेते हैं गाइस और चलते हैं मेन सिटी में, वहां पर ढूंढते हैं michael को। तो गाइस अभी के लिए प्लान चेंज हो गया भाई। जब मैं indian bike driving 3D के सिटी से आ रहा था GTA 5 की सिटी में, तब हमने देखा था कि कुछ पुलिस वाले किसी को प्रोटेक्ट करके कहीं लेकर के जा रहे थे। वो पूरी बात जब हमने franklin को बताई तो franklin कह रहा है कि यार पक्का michael तुम्हारी सिटी के अंदर होगा। तो गाइस मुझे यकीन तो नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी अभी हम जाने वाले हैं GTA 5 के सिटी से indian bike driving 3D के सिटी में। देखते हैं कि क्या सच में वहां पर michael है, और अगर michael नहीं है तो वो पुलिस वाले किसको इतना प्रोटेक्ट कर रहे थे। आ जाओ चलते हैं सीधा indian bike driving 3D के सिटी में। तो हमारे साथ केवल franklin जा रहा है, ट्रैवर यहीं पे रहेगा क्योंकि michael को ढूंढना है भाई, तो हम दोनों तीनों वहीं पे साथ में चले जाएंगे। तो यहाँ पे कौन रहेगा, तो इसके लिए ट्रैवर यहीं पे michael को ढूंढेगा और हम दोनों जा रहे हैं अपनी indian bike driving 3D के सिटी में। Let's go guys, अभी हम आ चुके हैं indian bike driving 3D के सिटी में। अब देखना यह है कि यहाँ पर michael है या नहीं है। सबसे पहले तो हम इस प्लेन को एक साइड खड़ी कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने अपनी प्लेन को खड़ी कर दी है। अब आ जाओ डिफेंडर लेकर के पूरी सिटी में ढूंढते गाइस, देखते हैं कि michael कहाँ पर है। वेट गाइस, पुलिस स्टेशन पे तो काफी भीड़ लगी हुई है। एक सेकंड इसके ऊपर चलते हैं, देखते हैं कि भाई पुलिस स्टेशन पे क्या चल रहा है। Let's go guys, जैसे तैसे मैं इसके ऊपर आ गया। एक सेकंड मैं अपनी स्नाइपर निकाल लेता हूँ एंड देखते हैं गाइस कि पुलिस स्टेशन पे चल क्या रहा है भाई, इतना ज्यादा भीड़ क्यों है। ओ भाई ये तो सच में michael यहीं पर है और ये पुलिस वाले इसे किडनैप करके लाए हैं या फिर अरेस्ट करके लाए हैं भाई। लेकिन ऐसा क्यों किया यार ये लोग भाई। indian bike driving 3D के पुलिस कब से इतना पावरफुल हो गई भाई। GTA 5 की पुलिस तो अभी तक michael को नहीं पकड़ पाई, लेकिन indian bike driving 3D के पुलिस वाले इसे पकड़ लिए। एक सेकंड गाइस, यहाँ पर तो बहुत सारे पुलिस वाले भाई, इसके ऊपर भी कुछ लोग हैं और इधर भी हैं भाई। ये लोग यहाँ इतने सारे पुलिस वाले कैसे आ गए भाई। आज चलते गाइस, सबसे पहले ना हम इनसे बात करते हैं, अगर ये छोड़ देते हैं तो ठीक है, वरना इनसे हमें फाइट करना पड़ेगा। तो गाइस franklin कह रहा है कि हमें सीधा इनके ऊपर अटैक करना है। इन लोगों ने बहुत बड़ी गलती कर दी है michael को अरेस्ट करके। तो चलो गाइस सीधा इनके ऊपर अटैक करते हैं। लेकिन भाई बहुत सारे पुलिस वाले हैं यार, ये देखो इतने सारे पुलिस वाले भाई, बहुत ही हाई सिक्योरिटी है। लेकिन कोई बात नहीं गाइस, हमारे पास है डिफेंडर, कुछ लोगों को तो हम ऐसे ही कुचल देंगे। Let's go, एक काम करते हैं सीधे इसमें टक्कर मारते हैं। और ये देखो ऊपर जितने भी पुलिस वाले थे भाई नीचे आ गए। ए, अरे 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 भाई भाई इधर आ भाई, इतने सारे पुलिस वाले कहाँ से आ गई भाई। कुछ ही पुलिस वाले भाई इस पुलिस स्टेशन में थे। अरे इधर से कौन मार रहा है भाई, वो रहा, रुक जा ये। अरे नहीं नहीं नहीं, मैंने दूसरे को मार दिया भाई। ये रहा एक पुलिस वाला, तो इसे भी मैंने मार दिया। एंड गाइस और कहाँ गए, वो रहे गाइस उधर देखो भाई कितने सारे हैं भाई, ये लोग छुप के बैठे इधर। रुको भाई, हमारी ऐसी के तैसी। michael को किडनैप करोगे इधर भाई? ए, एक सेकेंड, शायद मैं नहीं नहीं भाई बहुत सारे यार अंदर से भी कुछ लोग आ रहे हैं, तो रुको इस तरफ से चलते हैं। franklin भी गाइस इन लोग को मार रहा है, लेकिन ये देखो भाई बहुत सारे हैं यार, इनके पास बहुत तगड़ा वेपन है। अरे इधर बहुत सारे गाइस, ये देखो इधर एक बंदा है तो इसको भी मैंने मार दिया। बाकी तो गाइस हाँ ये देखो इधर भी है, इतने सारे कहाँ से आ गए भाई, पहले तो इतना ज़्यादा नहीं थे। इसको भी मैंने मार दिया। और सबसे पहले तो इन लोग को मारते हैं भाई, सीधा एम करके बैठे हैं भाई michael पे। ऑल राइट गाइस, तो यहाँ पर जितने भी पुलिस वाले थे हम लोगों ने उन सभी को मार दिया। यहाँ पर देखो भाई काफ़ी सारे पुलिस वाले पड़े हैं, ऊपर भी बहुत सारे थे। इस तरफ अगर देखें तो कोई छुप के तो नहीं बैठा है ना भाई। यहाँ पर ये देखो यहाँ पर कोई भी नहीं है भाई। तो चलो अभी हम लोग यहाँ से जल्दी से निकलते हैं, वरना यहाँ पर बहुत सारे पुलिस वाले आ सकते हैं। तो उससे पहले गाइस हम लोग यहाँ से निकल लेते हैं। और एक सेकंड अगर हम यहाँ देखें तो भाई ये देखो यार michael का क्या हाल बना दिए यार इन लोगों ने। भाई बहुत सारा ब्लड इसका निकल चुका है, फिर भी यार ये चल रहा है। तो चलो कोई ना गाइस, अभी हम लोग ना यहाँ से सीधा निकलते हैं, लेकिन उससे पहले इन लोगों को एक एक बार और मार देते हैं, वरना ये लोग जिंदा भी हो सकते हैं गाइस। ये देखो भाई कितने सारे पुलिस वाले इधर पड़े हुए हैं, इधर इसको भी मार देते हैं, उधर भी है। तो चलो छोड़ो यार गाइस, जाने दो इन सबको। अभी हम लोग यहाँ से निकलते हैं सीधा GTA 5 की सिटी में, कहीं ऐसा ना हो कि और भी पुलिस वाले यहाँ पर आ जाए। ये कौन सी गाड़ी यार, पहली बार मैं इसे देख रहा हूँ। एक सेकंड, यहाँ पर एक भाई ये क्या लगा रखा है। चलो कोई बात नहीं गाइस, हमने इसे मार दिया है। तो चलो गाइस जल्दी से यहाँ से निकलते हैं, वरना भाई कहीं और पुलिस वाले आ गए तो प्रॉब्लम हो सकता है। उससे पहले हम लोग यहाँ से निकल लेते हैं, चलते हैं सीधा GTA 5 की सिटी में। भाई वहाँ पर कुछ दिन रहेंगे, उसके बाद हम वापस आ जाएंगे जब ये लोग भूल जाएंगे। तो चलो यहाँ पर ये रही भाई अपनी प्लेन, इसे लेकर के चलते हैं सीधा GTA 5 की सिटी में। Let's go let's go guys, लेकर के चलते हैं। अपनी डिफेंडर यहीं पे रहेगी, वो लोग भाई अपनी अंडर रख लेंगे, हम नया डिफेंडर ले लेंगे भाई, michael के साथ हैं। तो चलो निकलते हैं यहाँ से सीधा GTA 5 की सिटी में। Let's go.